जय श्री राधे। देवशयनी ekadashi vrat katha. धर्मराज युधिष्ठिर ने पूछा, हे भगवान, आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी का नाम क्या है तथा उसके व्रत की विधि क्या है, उसे कहिए। श्री कृष्ण बोले, हे राजन, यही प्रश्न एक समय नारद जी ने भी ब्रह्मा जी से किया था। तब उन्होंने कहा था, हे नारद जी, आपने इन कलयुगी जीवों के उद्धार हेतु यह प्रश्न बहुत उत्तम किया है, क्योंकि एकादशी का व्रत सबसे उत्तम है। इसके प्रभाव से समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। इसका नाम देवशयनी है, जिसे कोई पद्मा भी कहते हैं। इसके विषय में विषय पर मैं तुम्हें एक पौराणिक कथा सुनाता हूँ, जिसे सुनिए। सूर्यवंशी राजश्री मानधाता सत्यवादी महान प्रतापी और चक्रवर्ती राजा था। उसकी प्रजा समस्त धन धान्य से परिपूर्ण थी और सुखपूर्वक रहती थी। उसके शासनकाल में कभी अकाल नहीं पड़ा। एक बार देवयोग से उस राजा के राज्य में तीन वर्ष तक वर्षा नहीं हुई, जिसके कारण दुर्भिक्ष पड़ने लगा। प्रजा अन्न की कमी के कारण अत्यंत दुख पाने लगी। इस बीच प्रजाजनों ने राजा के पास जाकर प्रार्थना की, हे राजन, समस्त विश्व की सृष्टि का मुख्य कारण वर्षा है, क्योंकि वर्षा के न होने के कारण देश में दुर्भिक्ष पड़ रहा है, जिसके कारण प्रजा मर रही है। हे राजन, अब कोई ऐसा उपाय बताइए जिससे हम लोगों को इस दुख का निवारण हो जाए। मानधाता ने कहा, आप सत्य कहते हैं, वर्षा न होने के कारण ही आज आप लोग दुखी हैं। राजा के पापों के कारण ही प्रजा को दुख भोगना पड़ता है। मैं भी आप लोगों के दुख को दूर करने के लिए भरपूर प्रयत्न कर रहा हूँ। इस प्रकार का राजा मानधाता कुछ मुख्य आदमियों के साथ देव मंदिर में जा पूजन कर वन की ओर चला गया। वहां पर अनेक ऋषि मुनियों के आश्रमों को देखता हुआ अंत में ब्रह्मा जी के पुत्र अंगिरा ऋषि के आश्रम पर पहुंचा। राजा अपने अश्व से उतरकर मुनि के आश्रम में गया। तब वह मुनि अपने नित्य कर्म से निवृत्त ही हुए थे। राजा ने उन्हें प्रणाम किया तो मुनि ने उन्हें आशीर्वाद देकर कहा, हे राजन, आप और आपकी प्रजा कुशल पूर्वक हैं। कहिए, आपका आना किस प्रयोजन से है? मानधाता ने कहा, महर्षि, मेरे राज्य में तीन वर्ष से वर्षा न होने के कारण भारी दुर्भिक्ष पड़ रहा है, जिससे मेरी प्रजा महान दुखों को भोग रही है। राजा के पापों के प्रभाव से ही प्रजा कष्ट पाती है। मेरा अनुमान है कि मैं धर्मानुसार ही राज्य करता हूँ, फिर भी मेरे राज्य में अकाल पड़ने का कारण क्या है? अतः प्रजा के कष्टों को दूर करने के लिए कोई उपाय बताइए। ऋषि ने कहा, हे राजन, यह सतयुग सब युगों से श्रेष्ठ युग है। इसमें धर्म के चारों चरण सम्मिलित हैं।
और धर्म की सबसे अधिक उन्नति है। इस युग में ब्राह्मणों को वेद पढ़ना, तपस्या करनी चाहिए, किंतु आपके राज्य में एक शूद्र तपस्या कर रहा है, इसी कारण से यह सब हो रहा है। यदि आप दुर्भिक्ष को दूर करना चाहते हैं तो उस शूद्र को मार दीजिए। राजा ने कहा, हे मुनि, यह तो अधर्म होगा, मैं उस निरपराध शूद्र को नहीं मार सकता हूँ। ऋषि ने कहा, यदि तुम यही चाहते हो तो आषाढ़ माह के कृष्ण पक्ष की पद्मा या नाम की एकादशी का विधि पूर्वक व्रत करो। इस व्रत के प्रभाव से तुम्हारे राज्य में वर्षा होगी, जिससे आपकी प्रजा को कष्ट दूर होंगे। तब मुनि के वचन मानकर राजा अपने नगर को लौट आया और जिस प्रकार कहा था उसी प्रकार पद्मा एकादशी के व्रत को किया। उस व्रत के प्रभाव से राज्य में वर्षा हुई और प्रजा को सुख प्राप्त हुआ। यह व्रत सभी को करना चाहिए। इसके करने से इस लोक में मुक्ति मिलती है। इसकी कथा के कहने व सुनने से तथा पढ़ने से मनुष्य के समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। चातुर्मास्य व्रत भी इसी एकादशी से प्रारंभ होता है। युधिष्ठिर ने प्रश्न किया, हे भगवान, विष्णु भगवान का शयन व्रत किस प्रकार से किया जाता है, वह सब प्रकार बताइए। श्री कृष्ण ने कहा, हे राजन, मैं आपको विष्णु शयन व्रत का चातुर्मास्य व्रत की विधि कहता हूँ, जिसे आप सुनो। जब कर्क राशि में सूर्य नारायण हो तब विष्णु भगवान को शयन कराना चाहिए और सूर्य जब तुला राशि में प्रवेश करे तब विष्णु भगवान को उठना चाहिए। अधिक मास में भी इसी प्रकार से किया जाता है। देवशयनी एकादशी का व्रत विधि पूर्वक करके उस दिन विष्णु भगवान की प्रतिमा बना कर चातुर्मास व्रत का नियम कर लेना चाहिए। सबसे प्रथम उस प्रतिमा को स्नान करा के श्वेत वस्त्र धारण करा के तकियादार सैया पर शयन कराएँ। उसके बाद धूप दीप नैवेद्य आदि से पूजा करें। भगवान का पूजन शास्त्र ज्ञाता ब्राह्मणों के द्वारा कराएँ। इसके बाद प्रार्थना करके, हे प्रभु, मैंने आपको शयन कराया है, आपके शयन से समस्त विश्व सो जाता है। हे प्रभु, आप जब तक शयन करें तब तक मेरे इस चातुर्मास व्रत को निर्विघ्न कर रखें। इस प्रकार शुद्ध मनोभावना से स्तुति करने के पश्चात दान आदि के नियमों को ग्रहण करना चाहिए। विष्णु भगवान के व्रत का प्रारंभ करने के लिए पाँच रात का वर्णन है। देवशयनी एकादशी से देवोत्थान एकादशी तक चातुर्मास व्रत को करना चाहिए। द्वादशी, अष्टमी, पूर्णमासी, संक्रांति को व्रत करना चाहिए और कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की द्वादशी को समाप्त करना चाहिए। लोग इस व्रत को प्रतिवर्ष करते हैं। सूर्य के समान दैदीप्यमान विमान पर बैठकर विष्णु लोग जाते हैं। हे नरेंद्र, अब आप इसका पृथक फल, कार्य फल श्रवण करें। जो मनुष्य देवालय में रंगीन बेल बूटे अंकित करता है वह सात जन्मों तक ब्राह्मण होता है और जो चातुर्मास में विष्णु को दूध, दही, शहद, घी और मिश्री द्वारा स्नान कराता है वह वैभव को प्राप्त होता है। जो पुरुष स्वर्ण भूमि आदि का दान करता है दान करता है, वह स्वर्ग में इंद्र के समान रहता है। जो धूप, दीप, नैवेद्य आदि पुष्प से पूजा करता है, वह इंद्र लोक में अच्छा सुख पाता है। जो लोग चतुर्मास में नित्य तुलसी दल भगवान को अर्पित करते हैं, स्वर्ग को जाते हैं। जो धूप, दीप से विष्णु भगवान की पूजा करता है, वह अनंत संपत्ति पाता है। जो चातुर्मास में नित्य प्रति अश्वत्थ वृक्ष तथा विष्णु की पूजा करता है तो वह विष्णु लोक को प्राप्त होता है। चातुर्मास में जो पुरुष संध्या के समय देवताओं तथा ब्राह्मणों का दीपदान करते हैं, वह विष्णु लोक को जाते हैं। जो मनुष्य भगवान का चरणामृत भक्ति पूर्वक लेते हैं, वह संसार के आवागमन रूपी चक्र से छूट जाते हैं। जो देव स्थान में गायत्री मंत्र का एक सौ आठ बार नित्य जप करते हैं, वह किसी प्रकार के पापों में लिप्त नहीं होते। जो मनुष्य चातुर्मास में तिलों से गायत्री का गायत्री होम करते हैं, उन्हें समाप्ति पर तिलों का दान करते हैं, उनके समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं, उन्हें निरोग शरीर तथा सुंदर संतान पैदा होती है। जो चातुर्मास में अन्न से हवन करते हैं और समाप्ति पर घी, घड़ा, वस्त्रों का दान करते हैं, वे ऐश्वर्यशाली होते हैं। जो विष्णु और शिव जी के देवालय में गाना गा रहे हैं, उन्हें रात्रि जागरण का फल प्राप्त होता है। चातुर्मास व्रत करने वाले मनुष्य को उत्तम ध्वनि करने वाला घंटा दान करना चाहिए। तत्पश्चात भगवान की स्तुति करके कहें कि हे प्रभु, हे जगतपति, हे विश्वपिता, पाप हर्ता, जो मेरे द्वारा योग्य अथवा अयोग्य कर्मों से पाप उत्पन्न हुए हैं, उन सबको नष्ट कीजिए। इस व्रत में जो मन, जो नित्य ब्राह्मणों का चरणामृत पान करते हैं, उनके समस्त पाप और दुखों का अंत हो जाता है और वह आयुवान तथा लक्ष्मीवान होते हैं। चातुर्मास्य व्रत के समाप्त हो होने के पश्चात गौ दान करना चाहिए। यदि गौ दान करने में समर्थ हो तो वस्त्र दान करना चाहिए। जो ब्राह्मणों को नित्य प्रति नमस्कार करते हैं, उनका जीवन सफल है और समस्त पापों से छूट जाते हैं। जो मनुष्य चातुर्मास की समाप्ति पर ब्राह्मणों को भोजन कराता है, उस आयु तथा धन की प्राप्ति होती है। जो लंका दक्षिणा आदि सहित सुपुत्री कपिला गाय वेद ज्ञाता ब्राह्मण को दान करता है, वह चक्रवर्ती आयुमान पुत्रवान राजा होता है और स्वर्ग में प्रलय के अंत तक राज्य करता है। जो मनुष्य सूर्य तथा गणेश को नित्य प्रति नमस्कार करता है, उसकी आयु तथा लक्ष्मी की वृद्धि होती है। यदि गणेश जी प्रसन्न हो जाएं तो वह मनोवांछित फल पाता है। गणेश और सूर्य की स्वर्ण प्रतिमा दान करने से सब मनोकामना की सिद्धि होती है। जो महादेव जी की प्रसन्नता के लिए दोनों ऋतु में रूप दान करते हैं, जो प्रतिदिन तिल और वस्त्रों के सहित ताम्र दान करते हैं, उनके यहाँ तथा विधि सुंदर शिव भक्त पुत्र रत्न उत्पन्न होता है। जो मनुष्य धूप तथा ब्राह्मणों से पुष्पों से ब्राह्मणों की पूजा करते हैं और उनमें वस्त्र दान करते हैं, व्रत के समाप्त होने पर सैया धनवान सैया दान करते हैं, उन्हें अच्छे सुख प्राप्त होता है, कुबेर के समान धनवान होते हैं। वर्षा काल में जो गोपी चंदन देते हैं उस पर भगवान प्रसन्न होते हैं। इस लोक में सुख भोग कर परलोक की मुक्ति करता है। व्रत के समाप्त होने पर उद्यापन करना चाहिए। चार या आठ आठ पल या अड़तालीस पल का एक तांबे का पात्र लेकर शक्कर से भरकर फल तथा दक्षिणा सहित ब्राह्मण को दान करना चाहिए। इससे समस्त रोगों का नाश होता है। हे युधिष्ठिर, इस चतुर्मास व्रत के करने वाला मनुष्य गंधर्व विद्या में निपुण और स्त्रियों का प्रिय होता है। जो मनुष्य चतुर्मास व्रत में विप्रों को शाक फल आदि दान करते हैं तथा अंत में जो यथाशक्ति वस्त्र दक्षिणा दान करते हैं, वे सुखी राजयोगी बनते हैं। जो मनुष्य लक्ष्मी तथा पार्वती की प्रसन्नता हेतु जल्दी हल्दी दान करते हैं, उन्हें समाप्ति पर चांदी के पात्र में हल्दी रखकर दान करते हैं। वे पुरुष अपनी पत्नियों के साथ तथा स्त्रियाँ अपने पति के साथ अनंत सुख भोगती हैं, जिसके प्रभाव से उन्हें असंख्य धन धान्य सौभाग्य तथा सुपात्र संतान मिलती है। मनुष्य श्रावण मास में साग, भादों में दही, क्वार में दूध, कार्तिक में दाल नहीं खाता, वह निरोगी रहा करता है। जो मनुष्य स्नान करके भगवान की पूजा करते हुए हरिलोक को जाते हैं और जो इस व्रत में मीठा, खट्टा, कड़वा पदार्थ मनुष्य त्याग देता है, वह समस्त दुर्गुणों से छूटकर स्वर्ग को जाता है। जो मनुष्य भगवान का स्मरण करते हैं, उन्हें स्वर्ग धाम में निवास मिलता है। जो मनुष्य व्रत काल में दूध, केवल दूध पर ही निर्वाह करते हैं, उनके वंश प्रलय के अंत तक चलता है। जिस दिन भगवान शयन से उठते हैं, उस दिन विप्रों को दान करना चाहिए। यह समस्त दान किसी वेदपाठी ब्राह्मण को देना चाहिए। चोरी करने वाले, मद्यपान करने वाले, धर्मी और शास्त्रों का निरादर करने वाले, अस्त्र त्याग न करने वाले ब्राह्मणों को ऐसा दान नहीं देना चाहिए, क्योंकि ऐसे ब्राह्मण को दान देने वाले को नरक प्राप्त होता है। इसलिए ऐसे ब्राह्मण को दान नहीं करना चाहिए। सदैव दान वेद पाठी ब्राह्मण को ही देना चाहिए। जय श्री राधे। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। बोलो लक्ष्मी नारायण भगवान की जय।